सर्किट हाउस में हुई इस बैठक में विधायक राज सिन्हा के साथ दर्जनों भाजपाई भी उपस्थित रहे। भारतीय मजदूर कांग्रेस के जिला अध्यक्ष ने जल संसाधन पर गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि Almora में लग रहे सीवर और मरम्मत कार्य के लिए 27 लाख का ठेका बाहरी कंपनी को दे दिया। मजदूर जिला अध्यक्ष ने कहा कि सरकार बाहर के लोगों को ठेका दे रही है। वहीं इस मामले में मजदूर कांग्रेस जिला अध्यक्ष ने कहा कि इस मामले में जांच हो।
ये ये मामला अभी तत्कालीन ये मामला अभी वर्तमान सरकार से जुड़ा हुआ मामला है। पिछले क्योंकि तीन महीने पहले एक मरम्मत के कार्य हेतु वर्क ऑर्डर हुआ है, जो कि एसटीपी सीवर ट्रीटमेंट प्लांट को रखरखाव के लिए जो 27 लाख रुपए आए हैं, इसमें कहीं ना कहीं घोटाले की बुआ रही है, क्योंकि दोनों ही सहायक अभियंता और कनिष्ठ अभियंता बदले जा चुके हैं और दिल्ली की एक बाहर की फर्म को इसमें वर्क ऑर्डर दे दिया गया है, जबकि सरकार का यह कहना है, माननीय मुख्यमंत्री जी का यह कहना है कि दो लाख से तीन लाख से ऊपर का जो भी होता है वो टेंडर होगा, इसमें टेंडर नहीं हुआ, लोकल के ठेकेदार को पांच करोड़ से कम में कोई भी निविदा होती है तो उनको प्राथमिकता दी जाएगी, और इनमें प्राथमिकता किसी को नहीं दी गई, गुपचुप तरीके से बैकडोर से इसमें दिल्ली की एक कंपनी को, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को ये दे दिया गया है।
सरकार के ऊपर इस तरह के आरोप लगाना सरकार की कामकाज के ऊपर सवाल उठता है। Punjab Kesari Tv के लिए Almora से निर्मल उप्रेती की रिपोर्ट।